Hello everyone, welcome back to my channel plus study IQ. दोस्तों डेली करंट अफेयर की सीरीज में आज हम देखेंगे 29 और 30 नवंबर के करंट अफेयर के मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को। तो दोस्तों चलो स्टार्ट करते हैं आज का हमारा पहला क्वेश्चन। तो आज का जो पहला क्वेश्चन है दोस्तों बहुत ही इम्पोर्टेंट है। हाल ही में international day of solidarity with the Palestinian people कब मनाया गया है? मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, हाल ही में international day of solidarity with the Palestinian people day यहाँ पे कब मनाया गया है? तो ये मनाया गया है दोस्तों यहाँ पे 29 नवंबर को। यहाँ पे 29 नवंबर को दोस्तों international day of solidarity with the Palestinian people यहाँ पे मनाया गया है। तो दोस्तों ये क्यों मनाया गया है? तो यहाँ पे जो फ़िलिस्तीनी लोगों के साथ अंतर्राष्ट्रीय एकजुटता दिवस यानी international day of solidarity with the Palestinian people हर साल यहाँ पे 29 नवंबर को संयुक्त राष्ट्र द्वारा आयोजित एक दिवस है। और दोस्तों यहाँ पे इस दिन का जो मुख्य उद्देश्य है जनता को यहाँ पे फ़िलिस्तीन के सवाल पर शिक्षित करना और इजराइल फ़िलिस्तीन संघर्ष के शांतिपूर्ण समाधान का समर्थन करना इसका मुख्य उद्देश्य है दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, ये भी बहुत ही इम्पोर्टेंट है। हाल ही में जो एनसीसी ने अपना कौन सा स्थापना दिवस यहाँ पे मनाया है? तो कौन सा स्थापना दिवस दोस्तों हाल ही में एनसीसी ने अपना मनाया है? तो ये मनाया है तिहत्तरवां स्थापना दिवस। दोस्तों यहाँ पे हाल ही में एनसीसी ने अपना ए, कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? तो तिहत्तरवां स्थापना दिवस मनाया है। यहाँ पे अगर इसके बारे में समझें तो भारतीय जो सशस्त्र बलों की युवा शाखा और दुनिया का सबसे बड़ा वर्दीधारी युवा संगठन जो राष्ट्रीय कैडेट कोर यानी नेशनल कैडेट कोर 28 नवंबर को अपनी स्थापना की तिहत्तरवीं वर्षगांठ मना रहा है दोस्तों। और दोस्तों यहाँ पे एनसीसी दिवस हर साल यहाँ पे नवंबर के जो चौथे रविवार को मनाया जाता है। और यहाँ पे एनसीसी का जो गठन 15 जुलाई 1948 को हुआ था। दोस्तों ये बहुत ही इम्पोर्टेंट डेट है, हमेशा एग्जाम में पूछी जाती है कि एनसीसी का गठन कब हुआ था, तो 15 जुलाई 1948 को हुआ था दोस्तों। और एनसीसी का जो मुख्यालय कहाँ पे, तो एनसीसी का मुख्यालय दोस्तों यहाँ पे नई दिल्ली में है। और यह एक स्वैच्छिक त्रिसेवा संगठन यानी ट्राई सर्विस ऑर्गेनाइजेशन है दोस्तों। इस संगठन में सेना, नौसेना और विंग शामिल है, यानी तीनों सेना यहाँ पे शामिल है दोस्तों।
यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हाल ही में भारत पाक युद्ध 1971 नामक पुस्तक का विमोचन किसने किया है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे, हाल ही में जो भारत पाक युद्ध 1971 नामक पुस्तक का विमोचन किसने किया है दोस्तों? तो ये किया है जनरल एम एम नरवणे ने। दोस्तों यहाँ पे जो जनरल एम एम नरवणे हैं उन्होंने हाल ही में भारत पाक युद्ध 1971 नामक पुस्तक का यहाँ पे विमोचन किया है। तो यहाँ पे इसके बारे में समझें तो जो जनरल एम एम नरवणे ने यहाँ पे Bangladesh liberation 50 years Bijoy with synergy Bharat Pakistan युद्ध 1971 पुस्तक का यहाँ पे विमोचन किया है दोस्तों। और यह कार्यक्रम यहाँ पे भारत बांग्लादेश मैत्री के 50 साल पूरे होने के साथ साथ यहाँ पे भारत पाकिस्तान युद्ध 1971 में निर्णायक जीत के उपलक्ष्य में दोस्तों यहाँ पे इंडिया इंटरनेशनल सेंटर यानी आईआईसी दिल्ली में यहाँ पे centre for land warfare studies द्वारा आयोजित किया गया था। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखें तो नेक्स्ट क्वेश्चन भी दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे हाल ही में भारत के पहले निजी तौर पर निर्मित cryogenic rocket engine Dhawan first का यहाँ पे सफलतापूर्वक यहाँ पे परीक्षण किसने किया है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, हाल ही में जो भारत के पहले निजी तौर पर निर्मित cryogenic rocket engine Dhawan first का यहाँ पे सफलतापूर्वक परीक्षण किसने किया है दोस्तों? तो ये किया है स्काई रूट एरो स्पेस ने दोस्तों। यहाँ पे स्काई रूट एरोस्पेस ने हाल ही में भारत के पहले निजी तौर पर निर्मित cryogenic rocket engine Dhawan first का यहाँ पे सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। तो दोस्तों यहाँ पे हम इसके बारे में समझें तो जो हैदराबाद स्थित एक अंतर्राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी स्टार्टअप स्काई रूट एरोस्पेस है, जिसने भारत के पहले निजी तौर पर विकसित पूरी तरह से क्रायोजेनिक रॉकेट इंजन यहाँ पे धवन फर्स्ट का यहाँ पे सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। और अगर स्काई रूट एरोस्पेस के बारे में समझें तो जो स्काई रूट एरोस्पेस की स्थापना दोस्तों यहाँ पे 12 जून 2018 को इसकी स्थापना की गई थी। और स्काई रूट एरोस्पेस का मुख्यालय कहाँ पे है? तो हैदराबाद तेलंगाना यहाँ पे इसका मुख्यालय है। और स्काई रूट एरोस्पेस सह संस्थापक सीईओ और सीटीओ पवन कुमार चंदना हैं। तो प-, पवन कुमार यहाँ पे चांदना यहाँ पे इसके सीईओ और सीटीओ हैं। दोस्तों यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखें तो नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है यहाँ पे दोस्तों। हाल ही में हीरो मोटोकॉर्प के गैर कार्यकारी निदेशक कौन नियुक्त किए गए हैं? तो दोस्तों यहाँ पे हाल ही में जो हीरो मोटोकॉर्प के गैर कार्यकारी निदेशक कौन नियुक्त किए गए हैं?
तो ये नियुक्त किए गए हैं दोस्तों रजनीश कुमार। यहाँ पे रजनीश कुमार को हाल ही में हीरो मोटोकॉर्प गैर कार्यकारी निदेशक यहाँ पे नियुक्त किए गए हैं। दोस्तों यहाँ पे जो दोपहिया वाहन प्रमुख हीरो मोटोकॉर्प ने भारतीय स्टेट बैंक जो एसबीआई के पूर्व अध्यक्ष रजनीश कुमार को यहाँ पे कंपनी के बोर्ड में एक स्वतंत्र गैर कार्यकारी निदेशक के रूप में यहाँ पे नियुक्त करने की घोषणा कर दी है। और यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखें तो नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। यहाँ पे हाल ही में चेरी ब्लासम फेस्टिवल, जो हाल ही में जो चेरी ब्लासम फेस्टिवल किस राज्य में मनाया गया है दोस्तों, मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। हाल ही में चेरी ब्लासम फेस्टिवल किस राज्य में यहाँ पे मनाया गया है? तो ये मनाया गया है मेघालय में दोस्तों। मेघालय में हाल ही में चेरी ब्लासम फेस्टिवल यहाँ पे मनाया गया है। तो दोस्तों यहाँ पे तीन दिवसीय ये शिलोंग चेरी ब्लासम फेस्टिवल 2021 का उद्घाटन मेघालय के जो मुख्यमंत्री हैं कॉनराड संगमा और भारत में जो जापान के राजदूत सतोशी सुजुकी ने यहाँ पे यह 25 नवंबर से 27 नवंबर तक ये मनाया गया है। तो इनके द्वारा ये मनाया गया है दोस्तों। तो अगर मेघालय के बारे में हम जान करें कुछ जो लोकप्रिय त्यौहार हैं तो नोंगक्रेम नृत्य महोत्सव यहाँ पे मेघालय में मनाया जाता है। बांग्ला महोत्सव भी यहाँ पे मेघालय में मनाया जाता है। अही अहैया जो महोत्सव है वो भी यहाँ पे मनाया जाता है दोस्तों, लोकप्रिय यहाँ पे त्यौहार है। और बैदिन खलम महोत्सव यहाँ पे मनाया जाता है। सात सुकमा मैदिस जो महोत्सव भी यहाँ पे मेघालय में मनाया जाता है दोस्तों। यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखें तो नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। हाल ही में चेक गणराज्य के नए प्रधानमंत्री कौन बन गए हैं? मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। हाल ही में जो चेक गणराज्य के नए प्रधानमंत्री दोस्तों यहाँ पे पेत्र पियाला फियाला बन गए हैं दोस्तों। जो पेत्र फियाला यहाँ पे हाल ही में चेक गणराज्य के नए प्रधानमंत्री बन गए हैं दोस्तों। यहाँ पे जो पेत्र पियाला को यहाँ पे राष्ट्रपति जो मिलोस जो मिलोस जेमन हैं उन्होंने चेक गणराज्य के नए प्रधानमंत्री के रूप में इन्होंने शपथ दिलाई है। और फियाला ने यहाँ पे एंड्रेज बाबिस, जो एंड्रेज बाबिस की जगह ली है दोस्तों। यहाँ पे पहले जो एंड्रेज बाबिस यहाँ पे चेक गणराज्य के प्रधानमंत्री थे, उनकी जगह पे अब जो फियाला को ये प्रधानमंत्री बनाया गया है। तो यहाँ पे चेक गणराज्य की बा, बात करें तो चेक गणराज्य की जो राजधानी प्राग है दोस्तों, और मुद्रा कौन सी है यहाँ पे चेक की, तो चेक कोरुना यहाँ पे जो मुद्रा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, नेक्स्ट क्वेश्चन भी यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, हाल ही में भारतीय पर्वतारोहण फाउंडेशन की प्रथम महिला अध्यक्ष किसे चुना गया है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, हाल ही में जो भारतीय पर्वतारोहण फाउंडेशन की प्रथम महिला अध्यक्ष किसे चुना गया है? तो ये चुना गया है हर्षवंती बिष्ट को। यहाँ पे हर्षवंती बिष्ट को दोस्तों हाल ही में भारतीय पर्वतारोहण फाउंडेशन की प्रथम महिला अध्यक्ष चुना गया है। तो इनके बारे में समझे, जो उत्तराखंड की प्रसिद्ध पर्वतारोही हैं दोस्तों हर्षवंती बिष्ट, यहाँ पे इन्होंने भारतीय पर्वतारोहण फाउंडेशन यानी इंडियन माउंटेनिंग फाउंडेशन आईएमएफ की यहाँ पे पहली महिला अध्यक्ष चुने जाने का गौरव प्राप्त किया है। दोस्तों यहाँ पे जो आईएमएफ की जो स्थापना दोस्तों वर्ष उन्नीस सौ अट्ठावन में हुई थी। कब हुई थी आईएमएफ की स्थापना? तो वर्ष उन्नीस सौ अट्ठावन में इसकी स्थापना की गई थी। यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कोरोना से संबंधित है दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। हाल ही में जो डब्ल्यू एच ओ ने कोविड नाइन्टीन के नए वेरिएंट को क्या नाम दिया गया है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, हाल ही में जो डब्ल्यू एच ओ ने कोविड नाइन्टीन के नए वेरिएंट को क्या नाम दिया गया है दोस्तों? तो ये दिया गया है ओमिक्रॉन। दोस्तों यहाँ पे जो ओमिक्रॉन हाल ही में डब्ल्यू एच ओ ने कोविड नाइन्टीन के नए वेरिएंट को यहाँ पे नाम दिया है। यहाँ पे इसके बारे में डिटेल से समझेंगे दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पर जो विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने यहाँ पे कोविड नाइन्टीन के जो वेरिएंट है B one point one point one five two nine को यहाँ पे ओमिक्रॉन के रूप में दोस्तों वर्गीकृत किया है। तो यहाँ पे जो नए कोविड नाइन्टीन जो संस्करण B one point one point point five two nine को यहाँ पे पहली बार 24 नवंबर को दोस्तों, कब ये डेट 24 नवंबर को यहाँ पे 2021 को दक्षिण अफ्रीका से यानी जो साउथ अफ्रीका से डब्ल्यू एच ओ ने को सूचित किया गया था। तो यहाँ पे जो दक्षिण अफ्रीका के जो अलावा इजराइल में मालावी, बोत्सवाना, बेल्जियम और हांगकांग से आने जाने वाले व्यक्ति में ओमिक्रॉन पाया गया है दोस्तों। तो यहाँ पे हाल ही में जो डब्ल्यू एच ओ ने कोविड नाइन्टीन के नए वेरिएंट को क्या नाम दिया गया है? तो ओमिक्रॉन नाम दिया गया है दोस्तों। और अगर डब्ल्यू एच ओ की बात करें तो डब्ल्यू एच ओ की यहाँ पे स्थापना कब की गई थी? तो सात अप्रैल, कब दोस्तों? सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को यहाँ पे डब्ल्यू एच ओ की स्थापना की गई थी। और डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कहाँ पे? तो जिनेवा, स्विट्जरलैंड में यहाँ पे इसका मुख्यालय है।
दोस्तों यहाँ पे लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो हाल ही में भारत की पहली साइबर तहसील किस राज्य में बनाई जाएगी? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, हाल ही में जो भारत की पहली साइबर तहसील किस राज्य में बनाई जाएगी? तो ये बनाई जाएगी दोस्तों मध्य प्रदेश में। यहाँ पे मध्य प्रदेश में हाल ही में भारत की पहली साइबर तहसील राज यहाँ पे बनाई जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पे इसके बारे में समझे तो मध्य प्रदेश जो मंत्रिमंडल ने मध्य प्रदेश राज्य में जो साइबर तहसील बनाने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है, इसके बाद ही यहाँ पे एमपी साइबर तहसील वाला देश का पहला राज्य बन जाएगा। और दोस्तों यहाँ पे जो कैबिनेट ने नागरिकों को ऊर्जा साक्षर बनाने के लिए 25 नवंबर से ऊर्जा साक्षरता अभियान जो शुरू की शुरू करने का यहाँ पे फैसला भी किया है। तो यहाँ पे अगर मध्य प्रदेश की बात करें तो मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल है दोस्तों, और मध्य प्रदेश के राज्यपाल मंगूभाई सी पटेल यहाँ पे राज्यपाल हैं। और मध्य प्रदेश के जो मुख्यमंत्री की बात करें तो शिवराज सिंह चौहान यहाँ पे मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री भी हैं। दोस्तों यहाँ पे इस वीडियो का ये लास्ट क्वेश्चन था। Thanks for watching, please like share and subscribe my channel. और दोस्तों साथ ही इस वीडियो को आप हमारे जो टेलीग्राम चैनल है उससे आप फ्री में डाउनलोड कर सकते हो। तो इस वीडियो के जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे जो टेलीग्राम चैनल है प्लस स्टडी आई क्यू उसकी लिंक दी गई है, जहां से आप चैनल को ज्वाइन कर सकते हो और इस वीडियो को जो पीडीएफ है उसको आप फ्री में भी डाउनलोड कर सकते हो। तो यहाँ पे टेलीग्राम को आप ज्वाइन करने के लिए हमारे जो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है तो वहाँ से आप ज्वाइन कर लीजिए और पीडीएफ को डाउनलोड भी कर सकते हो। तो आज के लिए इतना ही। Thanks for watching, please like share and subscribe my channel. Thank you so much friend.